Hello everyone, GK chapter thirty two, game time. चलिए बुक ओपन कीजिए। Match the games to their pictures. जो गेम्स दिए हुए हैं उन्हें पिक्चर से मैच कर मैच करना है। Write I for indoor games and O for outdoor games. तो जो इंडोर गेम्स हैं उनके लिए हमें क्या लिखना है? आई। और जो आउटडोर गेम्स हैं उसके लिए ओ। ठीक है, सर्कल दिया हुआ है उसमें लिखेंगे पिक्चर के पास में। ठीक है, तो पहले तो हम मैचिंग करेंगे। तो फर्स्ट देखिए क्या दिया हुआ है, पिक्चर देखिए, बास्केटबॉल। सॉरी, फर्स्ट पिक्चर दी हुई है फुटबॉल। ठीक है, तो देखिए फुटबॉल कहाँ लिखा हुआ है उस पर फर्स्ट लिखेंगे हम। बी पर लिखा हुआ है फुटबॉल, तो बी पर हम फर्स्ट लिखेंगे। अभी सेकंड पिक्चर देखिए, सेकंड पे दी हुई है गोल्फ। ठीक है, तो देखिए डी पर दिया हुआ है गोल्फ, तो सेकंड लिख देंगे डी पर। ठीक है, थर्ड पिक्चर देखिए चेस। तो देखिए जो क्लूज दिए हुए हैं उसमें चेस देखिए कहाँ पर लिखा हुआ है, एफ पर लिखा हुआ है चेस, तो वहाँ लिखेंगे हम थर्ड। फोर्थ पिक्चर देखेंगे क्रिकेट, तो क्रिकेट लिखा हुआ है ई पर। ठीक है, फिफ्थ, फिफ्थ पिक्चर किसका दिया हुआ है? कार रेसिंग, लास्ट में दिया हुआ है कार रेसिंग, तो उस पर फिफ्थ नंबर लिखेंगे। सिक्स्थ देखिए क्या दिया हुआ है पिक्चर में, कौन सा गेम है? कैरम। देखिए सी पर दिया है कैरम, तो वहाँ पर सिक्स लिख देंगे सी पर। सेवेंथ बास्केटबॉल, ए पर दिया हुआ है बास्केटबॉल, वहाँ पर सेवन लिखेंगे। एट्थ पिक्चर देखिए लास्ट में, ये गेम है स्क्रैबल, जी पर दिया हुआ है एट्थ वाला स्क्रैबल। ठीक है, ये आपकी गेम्स की मैचिंग हो गई। अब देखेंगे हम इंडोर गेम्स कौन से हैं और आउटडोर गेम्स कौन से हैं। ठीक है, देखिए फर्स्ट जो दिया हुआ है फुटबॉल, फुटबॉल कौन सा गेम है, इंडोर या आउटडोर? ये आउटडोर गेम है, तो इसके लिए हम क्या लिखेंगे? ओ। तो पिक्चर पर जो सर्कल दिया हुआ है उसमें ओ लिख देंगे। सेकंड देखिए गोल्फ, ये भी आउटडोर गेम है, तो इसमें भी ओ।
Third chess, chess indoor game है तो इसके लिए आई फिल करेंगे इसमें थर्ड में। फोर्थ देखिए क्रिकेट, क्रिकेट में आउटडोर तो ओ लिखेंगे। फिफ्थ कार रेसिंग, ये भी आउटडोर गेम है तो O. Sixth carrom, carrom indoor game है तो आई लिख देंगे सिक्स में। सेवेंथ पे बास्केटबॉल, ये भी इंडोर गेम है, आई लिखिए। और एट्थ दिया हुआ है स्क्रैबल, ये भी इंडोर गेम है तो इसमें भी आई आ जाएगा। अभी देखिए दिया हुआ है लास्ट में, do you know, क्या आप जानते हैं, Scrabble is a board game that helps us improve our vocabulary. Scrabble क्या होता है, एक बोर्ड गेम होता है, देखिए पिक्चर में दिख रहा है, ये हमें हमारी वोकेबलरी को बढ़ाने में हेल्प करता है, ठीक है, इम्प्रूव करने में। ये आपका चैप्टर थर्टी टू कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट चैप्टर दिए हुए है थर्टी थ्री Visiting Park, ठीक है। तो चलिए write the names of the swings in the blanks, यानी कि जो ब्लैंक्स दिए हुए हैं उनमें आपको झूलों के नाम लिखने हैं। Take help of the words given in the blue in the poem. नीचे एक पोएम दी हुई है, देखिए नीचे ये दी हुई है, तो इसमें जो ब्लू वर्ड्स लिखे हुए हैं उनकी हेल्प से हमें नेम लिखना है झूलों के। तो नीचे जो पोएम में फर्स्ट लाइन लिखी हुई है पहले उसे रीड करेंगे। इसमें लिखा है ऑन which we glide, जिस पर हम खिसकते हैं, तो वो कौन सा झूला हुआ, स्लीपरी स्लाइड्स। फर्स्ट लाइन में लिखा हुआ है रेड कलर से, ठीक है, स्लीपरी स्लाइड्स, तो फर्स्ट में स्लीपरी स्लाइड्स लिखेंगे, यानी कि फिसल पट्टी। मैं ये नंबर्स लिखा हुआ है कि फर्स्ट वाला झूला कौन सा है, देखिए नंबर लिखा है one. Second, more fun than cars, car से भी ज़्यादा मज़ा, तो ये आएगा मंकी बार्स। तो सेकंड जो स्विंग है वो आएगा मंकी बार, ठीक है। सेकंड देखिए दिया हुआ है फर्स्ट की साइड में ही सेकंड है, इस झूले को बोलते हैं monkey bar. Third, go round and round, गोल गोल घूमना, इसे बोलेंगे मैरी गो राउंड्स। थर्ड में फिल कीजिए मैरी गो राउंड्स। देखिए थर्ड नंबर का झूला ये दिया हुआ है, ये राउंड राउंड घूमेगा, ठीक है। Fourth, फोर्थ पे to go up, to go up and down, बहुत ऊपर जाना फिर ऊपर से नीचे जाना, तो ये कौन सा हो जाएगा? सी सॉस, सी सॉस। देखिए फोर्थ नंबर का ये दिया हुआ है, फर्स्ट जो झूला है वो, तो फोर्थ में फिल करेंगे see saws, see saws. Fifth, to make us tall, हमें लंबा बनाता है, ठीक है, टॉल, तो ये आएगा जंगल जिम्स। लास्ट में दिया हुआ है देखिए फिफ्थ नंबर का jungle gyms. Gyms. Last, in plenty for one and all, एक और सबके लिए, ये हो जाएगा स्विंग्स, सिक्स्थ नंबर का, तो लिखिए स्विंग्स। ठीक है, तो ये आपके झूलों के नाम हो गए। First slippery slides, second monkey bars, third merry go rounds, fourth see saws see saws, fifth jungle gyms और सिक्स्थ स्विंग्स। देखिए नंबर्स लिखे हुए हैं कि कौन सा झूला कौन सा है। वो आप लोग बुक फिल करेंगे और लर्न करेंगे।